मैं राजधानी राची के पीचों बीच में जैपास स्टेडियम में खड़ी हूँ यह पहले राची की सान कही जाती थी आज वह एक कुड़े दाल और जंगल बन कर रह गई है इसकी स्थिती जरजर होती जा रही है यहां बच्छे अपना प्रैक्टिस नहीं कर पा रही है नहीं में अधिक से बन जाता है एक कीचरा और उह पर बोई को आने जाने में और खेलने में बहुत दिकत होता है फिलिग मारते है तो फिशल जाते हैं काई गिर जाते हैं चोट लग जाता है हमेशा हर साल यहां पर छे महीना, साथ महीना तो मेला और या फिर सरकस वाले को दे दिया जाता है और हमारा प्रैक्टिस हमेशा उस समय आफ्रोच चला जाता है और चारा तरफ तो उस साल खाली कंक्रीट के जंगाली बनते जा रहे जो कि बच्चा लोग को एक मैदान बचावा बाकि सभी मैदान तो दिरे दिरे करके रांची टॉन में खटम हो चुकी है नगर निगम के अंडर जब से ही आया यहां पर कभी रबिश कंक्रीट का फिक दिया जाता है और हमारा स्टेडियम को मीशा बरबाद कर दिया गया यह बच्चा लोग का एक हिलने का मैदान था उसको भी बच्चा लोग से जने के चीन लिया गया इसलिए हम चाहते हैं कि एक लौतर स्टेडियम जो बचा है रांची सेंटर पे उसको अच्छा से बचा है जाए उसका पुनर निर्मान किया जाए और मॉडर्न स्टेडियम के तरह इसको विक्सित किया जाए मैं भी चाहती हूँ कि यह एक मॉडर्न स्टेडियम बने ताकि यहां कि हर तपकी के लोग इस खेल के मैदान में अपना प्रैक्टिस कर पाएंगे इसके लिए राजिय सरकार और नगर निगम पर दबाव बनाने के लिए स्रीमती रामा खल्खोजी को इमा लिखित नंबर पर बोल करें ताकि जल्द से जल्द उसका पुनर निर्मान हो मैं भू निर्मला राची जार्फन से इंडिया अनहर्ट के लिए